नमस्कार आप देख रहे हैं AP TV भारत और मैं हूँ आपके साथ शूती कौशल जैसा कि अब सब जानते हैं करोना वाइरिस विश्व भर में फैल चुका है और इस वाइरिस की चपेट में करीब 176 देश आ चुके हैं और अभी तक लगभग 9000 लोगों की जाने जा चुकी हैं एक तरफ जहां ये वाइरिस बुजर्ग लोगों और वी किम्यून सिस्टम वाले लोगों को ज्यादा प्रभावित कर रहा है वहीं दूसरी और इस वाइरिस से लड़कर 103 वर्षिये महिला बिलकुल ठीक होकर अपने घर लोट आई हैं देखे हमारी ये रिपोर्ट कोरोना वाइरिस से जुड़ी एक अच्छी खबर आ रही है इरान में 103 वर्षिये एक महिला बिलकुल ठीक होकर घर वापस लोट आई हैं दरसल ये बुजर्ग महिला इरान की राज्थानी तेहरान से 180 किलोमेटर दूर सेमसान अस्पताल में भरती थी और अब स्वस्थ होकर लोट कई हैं इरान में कोरोना वारिस को परास्त करने वाले ये पहली महिला नहीं है आपको बता दे कि इससे पहले भी 91 वर्षिये महिला को भी दक्षिन पूर्वी इरान में अस्पताल से चुट्टी दी जा चुकी है एक तरफ जहां कोरोना से बुज़ुर्ग ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं वहीं दूसरी और बुज़ुर्ग महिला का इतनी जल्दी ठीक हो जाना किसी चमतकार से कम नहीं है बता दी कि ये महिला कोरोना वायरिस को मा देने वाली अब दुनिया की सबसे बुज़ुर्ग महिला बन चुकी है एपी टेवी भारत के लिए शुरूती कॉशल की रिपोर्ट